नमस्ते मैं हूँ डारी शिंश्रेया दव मिलिट गर्ल मिलिट रेवोल्यूशन बहुत जल्द आने वाला है बहुत लोग त्यारी कर रहे हैं हम लोग भी त्यारी कर रहे हैं पर आपकी त्यारी तब होगी जब आप इस वीडियो को माक्सिमम शेर करेंगे प्लीज कर रहे हैं जो रेवोल्यूशन लाने की बात कर रहे हैं वो मेरे और आपके साथ से ही सिरफ आएगी फार्मर्स हमारे किसान भायों को बहुत नॉलेज मिलेगी उनका बहुत भला होगा कुछ नॉवल्टी आएगी लोगों को हेल्थ बेनेफिट्स मिलेंगे लोग बिमार प अनॉटीन मिलता है एकट अंदे का वन्टीन का हैं कऊरे लोगों को डाइजस करना बहुत मुशègल होता है लेकिन इस सीड इस मिलीट गाचुंचिन है वह बहुत आज्री पल्रीक लाओं तो आपके बिल्डिंग ब्लॉक के तरह काम करते हैं तो बुल्दिंग ब्लॉक्भ क कहीं के भी हो सकते हैं, आपका skin हो सकते हैं, आपके organs हो सकते हैं, तो overall आपको healthy रखने के लिए अंडे से भी जादा better एक millet है, ये जो millet है, ये आया था, Asian civilization time पर, बहुत ही पुराना, ये एक millet है, जिसको बहुत सारे countries ने adapt किया, welcome किया, और इसको new ancient super crop भी कहा, क्यों कहा, क्यों क जादा है, इतने जादा है, चाहे अगर आप उनके नाम ले, omega-3, omega-6, fatty acids, fiber, squalene, tocopherols, phenolic compounds, flavonoids, phytates, vitamins, minerals, और specially proteins, fiber, calcium, iron, magnees, magnesium, और ये सब आपको मिल जाता है, चाहे जितना मर्जी climatic change हो, लेकिन ये crop लगाने भी, ये जो pseudo-serial लगाना भी है, ये बहुत ही जादा असान है, अब ये pseudo-serial कौन सा है, ये pseudo-serial है, हमारा अपना emaranth, ग्रीक language में emaranthus भी कहा जाता था, याने कि इसका जो meaning है, वो है, एक flower, एक blooming flower, so ये हमारे life में भी एक फूल की तरह खूशी दे सकता है, अगर हम इसको अपने life में add-on क अगर आप अपने बच्चों को ये start करवाना चाहते हैं, this is the right time, आप हमारे किसी भी क्लिनिक में call करके emaranth और कर सकते हैं, आप इसको porridge में, खिच्री के फॉर्म में अपने डाएट में रोज इंक्लूड कर सकते हैं, so emaranth एक super crop है, जिसमें अंडे से जादा आपको protein मिल जा artificial insemination methods, hormones, artificial breeding, इतनी सब चीज़ें किये जाती हैं कि पीटा भी भई लोगों को vegan convert होने के लिए request करते जा रहे हैं, so अगर आप emaranth को अपने डाएट में add-on कर लेते हैं, उसके साथ आप कुछ पालक, kale या हरी सबजियां डाएट में include कर लें, तो believe me, अगर आप 210 mg calcium दूद से ले रहे हैं, तो सिरफ 100 gram emaranth के जो पते हैं, चुलाई के पते हैं, अब अपने डाएट में include करेंगे, so 310, मतलब comparatively, 210 की जगा, 310 mg calcium आप अपने डाएट में ले सकते हैं, So, एक emaranth, ऐसा pseudo cereal, ऐसा millet, जो दूद से जाधा calcium देता है, अंडे से जाधा protein देता है, और किसी भी grain से जाधा essential amino acid याने के lysine भी देता है, So, है ना कमाल का millet, so millet girl की सुनोगे, knowledge तो मिलेगी ही, अगली बार, कौन सी emaranth की recipe खाई, जरूर मुझे comment करके बताईएगा, और अगर recipes चाहिए, तो description box पर देख लिजे, जाते हुए शेर करूँगे, के millet girl की videos को maximum share कीजे, comment करिए कैसा लगा और next millet के बारे में क्या सुनना चाहते हैं, अमरेंट खाया था वैसे, बताईएगा, सुनें कभी उसके बारे में, बाई!